Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हमने चैप्टर नंबर टेन में ही अजमेर जिले में जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनके बारे में हमने क्वेश्चन आंसर कर लिए थे। चैप्टर में एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं छूटा है। आज हम करेंगे अलवर जिले से संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं, ठीक है। तो एक एक वीडियो जो है वो इसलिए दिया जा रहा है ताकि आपका एक भी क्वेश्चन जो है वो मिस ना हो पाए, क्योंकि यहाँ से आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और चाहे आप reet की कर रहे हो, आरएएस लेवल तक की कर रहे हो, तब आपके ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो छोटा-छोटा वीडियो इसलिए बन रहा है क्योंकि जितने भी जिले हैं यदि आप अलग-अलग करके इनको याद करेंगे तो ये आपको साथ में ही याद होते जाएंगे, बात के लिए कुछ भी नहीं रखना है, ठीक है। सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो यह अलवर जिले में स्थित है। तो लास्ट वीडियो जो था वो हमने अजमेर जिला देखा था, तो यहाँ आज हम अलवर जिले से संबंधित क्वेश्चन कर रहे हैं। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? अलवर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा कब दिया गया? तो देखिए कंप्यूटर वाले सर जो हैं उन्होंने यहाँ पर अभ्यारण्य जो है वो शब्द जो है वो गलत लिख दिया है, ठीक है। तो अभयारण्य वह जो है वो पूरा आएगा। सरस-, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा कब दिया गया? तो 1 नवंबर 1955 में दिया गया, ठीक है। जब राजस्थान का एकीकरण हुआ उससे एक वर्ष पहले, ठीक है। इस तरीके से याद रखिए, सरिस्का का अभ्या-, सरिस्का को अभ्यारण्य का दर्जा 1 नवंबर 1955 को दिया गया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 23, सरिस्का अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया? तो टाइगर रिजर्व इसे घोषित किया गया 1978 से 79 में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 24, सरिस्का अभ्यारण्य का वन क्षेत्र कितना है? तो सरिस्का अभ्यारण्य का वन क्षेत्र कितना है? 1203 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 1203 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, प्रसिद्ध भानगढ़ राजस्थान के किस जिले में स्थित है? प्रसिद्ध भानगढ़ राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 26, भानगढ़ की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो भानगढ़ जो अलवर जिले में है, यहाँ पर बहुत सारे पर्यटक जो हैं वो यहाँ पर यहाँ देखने आते हैं, लेकिन ये स्थापित किसने किया था? आमेर के महाराज भगवान दास के पुत्र माधव सिंह द्वारा अपनी प्रथम नगरी के रूप में, ठीक है। तो माधव सिंह ने भानगढ़ की स्थापना की थी और ये किसके बेटे थे? भगवान दास के बेटे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, भानगढ़ के खंडरों में कितने मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं? भानगढ़ के खंडरों में कितने मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं? तो यहाँ पर 7 मंजिला महल के अवशेष मिलते हैं, साथ में सुव्यवस्थित दुकानें, बाजार, सोमेश्वर महादेव का मंदिर और तालाब। देखिए एक बात।
सुनिए कि जो आपका जो reet का एग्ज़ाम है, वहाँ पर तो आपके क्वेश्चन जो इस तरीके से पूछे जाने वाले हैं कि जो भानगढ़ है, वह किस ज़िले में है, ठीक है, और किसने इसका निर्माण करवाया, ठीक है, इतना ही पूछा जाएगा, इतना ज़्यादा डीप में नहीं पूछा जाता है। आरएएस की कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर हर एक क्वेश्चन ध्यान में देना होगा और आप इन बुक से जो है वो बच नहीं सकते हैं, लास्ट में आके आपको इन बुक को पढ़ना ही पड़ेगा। तो इससे तो अच्छा है कि आप लोग अभी ही इनको पढ़ लें। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28, मूसी महारानी की छतरी किसकी स्मृति में बनाई गई है? तो मूसी महारानी की छतरी अलवर ज़िले में है और यह बनाई गई है मूसी रानी की स्मृति में, ठीक है, याद रह जाएगा। और इसे महाराज बख्तावर सिंह की पत्नी, मूसी महारानी जो है वो महाराज बख्तावर सिंह की पत्नी थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 29 है, मूसी महारानी की छतरी में वास्तुकला की कौन सी शैली देखने को मिलती है? मूसी महारानी की छतरी में वास्तुकला की कौन सी शैली देखने को मिलती है? तो यहाँ पर भारतीय व इस्लामिक शैली जो है वह देखने को मिलती है। भारतीय व इस्लामिक शैली जो है वह देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, मूसी महारानी की छतरी में कितने स्तंभ हैं? मूसी महारानी की छतरी में कितने स्तंभ हैं? तो इसमें उनतालीस स्तंभ हैं, ठीक है, सत्ताईस जो है वो बहुत विशाल हैं और बारह अन्य हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो बिल्कुल पता है अलवर में है। अरावली पहाड़ियों से घिरी हुई है, सिटी पैलेस व सागर झील के निकट, ठीक है। तो पूछा जा सकता है सिटी पैलेस व सागर झील के निकट किसकी छतरी है? मूसी महारानी की छतरी है, ठीक है। क्वेश्चन पढ़कर जो है उसका आंसर ऐसे याद कर लेना है कि इस क्वेश्चन को कैसे भी घुमा के पूछा जाए आंसर आपको पता होगा, ठीक है। चाहे आंसर को क्वेश्चन बनाकर पूछा जाए, चाहे यह क्वेश्चन जो है वो डायरेक्ट पूछा जाए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी टू है, मूसी महारानी की छतरी में किन छवियों का चित्रण देखने को मिलता है? तो यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण, रामचंद्र जी, सीता, लक्ष्मी आदि देवताओं का और महाराज बख्तावर सिंह के जीवन संबंधी चित्रण देखने को मिलता है। तो मूसी महारानी जो है बख्तावर सिंह की ही पत्नी थी। अलवर के लोक देवता किसे कहा जाता है? अलवर के लोक देवता किसे कहा जाता है? तो भरतरी जो महाराज हैं उनको अलवर के लोक देवता कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी फोर, भरतरी का मेला किस तिथि को लगता है? भरतरी का मेला जो है वह किस तिथि को लगता है? तो यह भाद्रपद अष्टमी को लगता है। भरतरी का मेला जो है वो भाद्रपद अष्टमी को लगता है। भरतरी के मंदिर का पुनरुद्धार किसने करवाया? ठीक है, पुनरुद्धार किसने करवाया? तो महाराजा जयसिंह ने 1924 ईस्वी में भरतरी के मंदिर का पुनरुद्धार करवाया।
सिलीसेढ़ झील कहाँ स्थित है? सिलीसेढ़ झील कहाँ स्थित है? तो यह अलवर ज़िले में 15 किलोमीटर अरावली के पश्चिमी छोर पर है, ठीक है? अब ये क्वेश्चन जो है वो reet में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो ये आपको पता है कि अलवर ज़िले में है। तो अगर आपके जो अलग अलग ऑप्शन दे दिए जाए और अरावली के उत्तरी छोर पर, पूर्वी छोर पर, ठीक है, पश्चिमी छोर पर ऐसे दे दिया जाए तो ध्यान नहीं रहता है क्योंकि इतना डीप में जाकर नहीं पढ़ते हैं। तो अलवर से 15 किलोमीटर दूर अरावली की पश्चिमी छोर पर स्थित है सिल्ली सेठ झील। नेक्स्ट देखिए 37 क्वेश्चन, सिल्ली सेठ झील का निर्माण किसने करवाया? तो किसने करवाया? महाराजा विनय सिंह द्वारा सिल्ली सेठ झील का निर्माण करवाया गया। नेक्स्ट देखिए 38 क्वेश्चन, सिल्ली सेठ झील का निर्माण कब करवाया गया? तो विनय सिंह द्वारा 1845 ईस्वी में सिल्ली सेठ झील का निर्माण करवाया गया, जो कहाँ पर है? अलवर ज़िले में है। हम पढ़ रहे हैं अलवर ज़िले से संबंधित सभी प्रश्न। तो एक भी प्रश्न जो है वो आपका यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। कई बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि यहाँ से बाहर आपका एक सिंगल क्वेश्चन जो है वो आपके एग्ज़ाम में नहीं आएगा, ठीक है। क्वेश्चन 39 है, सिल्ली सेठ झील को किस नदी पर बनाया गया है? तो इसे रूपारेल नदी पर बनाया गया है। सिल्ली सेठ झील को किस नदी पर बनाया गया है? रूपारेल नदी पर। अब देखिए कई बच्चे जो है वो क्वेश्चन क्या पूछते हैं कि हमारे एग्ज़ाम में क्या यहीं से आएगा? देखिए यहीं से आएगा, लेकिन यही क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाएगा ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये हम लोग आइडिया लगाते हैं चैप्टर में से कि क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से बनाया जाएगा। अब एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इसी क्वेश्चन को किस तरीके से पूछे। बहुत हार्ड रूप में पूछ सकता है वो, ठीक है, या बहुत इजी वे में भी पूछ सकता है। तो ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है। तो ध्यान रखना, सिलीसेढ़ झील जो है वो रूपारेल नदी पर बनाई गई है। सिल्ली सेठ झील को किसके द्वारा हेरिटेज होटल के बतौर संचालित किया जाता है? तो सिल्ली सेठ झील जो है उसके ही साइड में क्या है? हेरिटेज होटल है। तो इसको बतौर संचालित किया जाता है किसके द्वारा? तो इसे राजस्थान पर्यटन विकास निगम के द्वारा जो है संचालित किया जाता है। तो आज हम वीडियो जो है वो यहीं पर समाप्त करेंगे, क्योंकि आपके अलवर ज़िले से संबंधित जो प्रश्न थे सभी यहाँ पर ले लिए गए हैं। और आपको दोबारा से यही बात मैं बोलूँगी कि यहाँ से बाहर जो है वो आपका क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। तो पर्यटन स्थल जो है ये आपको करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसी से संबंधित जो है वो आपके कई क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। तो चलिए इसी तरीके से राजस्थान के gk के साथ ना हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जिले से संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं होंगे उनको पढ़ेंगे। आप लोग ये मत सोचिए कि वीडियो जो है वो काफी बनते हैं या हमें थोड़ा सा लेट हो रहा है, क्योंकि आप लोग जो है वो तैयारी जो है वो कर चुके हैं और मैंने ही आप लोगों को दो या तीन बार जो है rbse की बुक जो है वो आपको रिवाइज करवा दी है।
चाहे वो चैप्टर के माध्यम से करवाई हो या यूनिट test के माध्यम से करवाई हो। तो कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जिसने ये बुक्स जो है वो अभी तक नहीं पढ़ी हैं, सभी लोग पढ़ चुके हैं। एग्जाम आप लोग देते हैं, यूनिट वाइज test आप लोग करते हैं, उसी से आइडिया लग जाता है कि आप लोग कितने अच्छे से तैयारी कर रहे हो। तो इसी तरीके से फुल मोटिवेशन के साथ इनको पढ़ते रहिए और साथ में जो हिंदी शिक्षण विधियां हैं, सामाजिक शिक्षण विधियां हैं आपकी, उनको भी आप लोग पढ़ते रहिए। जो भी आपके पास बुक्स है या जो भी नोट्स आप लोगों ने बनाए हैं। और यूट्यूब चैनल पर जो है बहुत सारी हिंदी शिक्षण विधियां या फिर सामाजिक शिक्षण विधियां, इनसे संबंधित प्रश्न जो है वो आप लोगों की प्लेलिस्ट में जो है डाले जा चुके हैं। वहां आप लोग उन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए और उन क्वेश्चन को सॉल्व करने से आइडिया मिल जाता है कि कैसे क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो जितना भी ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे शिक्षण विधियों से संबंधित, तो वो चीज़ आपको एग्जाम में काम में आएगी। ठीक है, शिक्षण से संबंधित जो भी क्वेश्चन होते हैं वो रटने का विषय नहीं होते हैं, तो जो रटने का विषय होते हैं वो मैं आप लोगों को करवा ही रही हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.